Hello Students, Interesting Places in India भारत में कुछ interesting place आज हम जारेंगे interesting place भारत में कौन-कौन से हैं भारत जो है वर्ड का 7th largest country है डाइवर्सिटी बहुत सारी है भारत में कई सारे राजाओं ने राची किया है तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं भारत में जो काफी interesting है आज हम उनी के बारे में पढ़ेंगे कि भारत में interesting कुछ monuments कुछ और भी चीज़ें हैं जो इतनी अच्छी हैं जो कि modern time में भी याद किया जाता है या उसन दीखा जाता है कि उन्हें किस तरीके से उस time में बनाया गया था उस समय कि science technology कैसी रही होगी कि वो बना दिया गया उस समय आईए उनके बारे में start करते हैं नमबर बन है अकवर्ज टॉम अकवर्ज जो था great mughal king था ये टॉम आगरा में है it is a masterpiece of mughal architectural style मughal की सारी architectural style का एक masterpiece है बहुत ही अच्छा नमूना है it is a bright red structure ये red stone का बना हुआ red structure इसे भी अकवर्ज ने बना है था यमना रिवर के किनारे पर ये बहुत ही बड़ा है area wise और बहुत ही largest ford है किला है इसमें आगवर्फोद रहता था ताज मैं इसदार से दिखाई देता है ये जितना ऊपर बना हुआ है उतना ही underground भी है आज कल इसका 25% area देखने के लिए है बाकी जो है वो military के अंडर में है ये जो white वाला ford है ये ford जो है बिल्ट करवाया था Britishers ने 1640 में ये भारत का सबसे पुराना किला है ford St. George ये ford St. George है it is located on the coast of Bay of Bengal ये Bay of Bengal के किनारी पर इस्थित है ये जो है Britishers ने बनवाया था Indians ने नहीं बनवाया था और सबसे पहला किला है ये भारत में बना हुआ ये red ford है जो कि दहली NCR में है इसको शाहजा दोरा बनवाया था शाहजा भी एक मुगल एंपरर था on every independence day every independence day पर यहाँ पर Indian national flag host किया जाता है by our prime minister ने बनारा it has been the seat of many rulers यहाँ पर कई सारे राजाओं ने राज़ी किया है दहली जो है NCR national capital region तो वहाँ पर capital रही है भारत की शुरुआज से ACTA वहाँ पर बहुत सारे राजाओं ने राज़ी किया है यहाँ पर our independence या फिरन आप उसे देख सकते है गर्तन दिवर जो हमारे रेपब्लिक डे होता है उस पर यहाँ celebration होता है और independence डे पर प्राइम मिनिश्टर यहाँ आपकर इंडिया का flag host करते है यह जो picture रही है हैदराबाद की चार मीना चार मीना बस बिल्ट वाई मुहमत कुली कुतुबशा मुहमत कुली कुतुबशा ने इने बनाया था यह सुल्दान थे होलकुंडा के इन दे यर 1591 में इसे complete किया राय गया था इट इस अ फैमस मॉस्क्यू यह बहुत ही फैमस मॉस्क्यू है and monument in हैदराबाद हैदराबाद में इस थित है कई लोग इसे देखने के लिए दूर दूर से आते है दिस पिक्चर इस चिताुटरगार फोर्ड चिताुटरगार फोर्ड हाइलाइट द राजपूत स्टाइल ऑफ あइर्टिटेक्चर यह मुगल स्टाइल से नहीं है यह राजपूत से है जो राजपूत इसमें दोनों की चलग दिखाई देती है मुगल और राज़कूत आर्टिटेक्चर की इसमें 953 स्मॉल विंडोस है छोटी छोटी खड़किया 953 बनाई गई है इसलिए इसे हवा महल नाम से जना जाता है यह जैपूर का चंतर मंतर इसे माराजा सवाई जैसिंग 2 ने 1724 में बनवाया था यह टाइम और मुमेंट आप अप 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 सं की एक्जेक्ट कैलकूलेशन बताता है मून और प्लैनेट के मात्यम से जैसे इसकी शेफ दिख रही होगी इसकी ने 1724 में बन पताता है कि साइंस मोजूद थी उसकी परशाई के अप्रडिंग टाम का अंधाजा लगाए जा सकता है यह भारत की नालंदा यूनिवरसटी है इस दा उल्डेश्ट यूनिवरसटी इन वर्ल्ड वर्ल्ल सबसे पुरानी यूनिवरसटी है उनिवर्सिटी जहाँ पर आप college के बाद पढ़ाई करते हैं उसे युनिवर्सिटी का जाता है नार्लगदा दिपेक्ट करते हैं जैसा आपको पताय गया है तो इन्हों ने कई जगह पर पांच जगह पर वारत में जंतर मंतर की स्थापना गी थी